हलो गैइड, वेलकम, कैसे हैं बात कर जबंको नए यूट्टीन्ट क्रियेटर और बऊद सारे यूटुब स्वाल था कि क्या हमें भी स्वाल था कि क्या हमें भी waktu के लिए डिस्कृिप्ट्रिप्शन और हैजीder टैग लगाना जरूरी है और साथ-साथ उनके मन में यह भी सवाल था क्या अची कि अपने shorts को कैसे viral करें shorts को viral करते के लिए कुछ tips चाह रहे थे तो सबसे पहले कुछ सवाल जो उनके मन में आ रहे हैं उनके लिए जवाब देना चाह रहा हूँ देखे यार जब आप long video को search करते हो तो आप क्या करते हो title और description पका ध्यार में रखते हो title सर्च किये क्योंकि हमें उससे related proper information चाही तो title आप लिख करके long video सर्च करते हो लेकिन shorts में कभी भी आप खुद पे analyze करो क्या कभी भी आपने shorts के लिए क्या title लगाया नहीं ना तो आप बिना title के shorts को बना रहे हो upload कर सकते हो ठीक है तो shorts के लिए title लगाना जरूरी नहीं है बात करें description का तो हाँ यारा description थोड़ा लिख सकते हो वहाँ पे आप hashtag दाव सकते हो इससे क्या होगा न कि जिस nature का जिस तरीके का वीडियो है technical वीडियो है या पि किस topic पे आप वीडियो बना रहे हो आपका hashtag के द्वारा mention हो जाता है और जब आपका search list में आने लगेगा न तो आपका hashtag के कारण से वीडियो उस contents में जाएगा जहां पे आप technical बनाए हो या फिर मतलब कि जब starting में कोई reels देखते हैं या shorts को देखते हैं आपके वहाँ पे रिष्टेट होने लगते हैं हाँ अब वो रात है कि सर हमारा वीडियो बाइरल क्यों नहीं हो रहा है हम भी बहुत टाइम शेफट कर रहे हैं देखिया SEO search engine optimization जो है Google का वह एक अपने particular rule को follow करता है अगर आप continuity लगी रहते हो अगर आप proper एक टाइम पे वीडियो अप्टेट करते हो लगतार अपने YouTube पे बने रहते हो आपका content interesting रहता है लोगों को देखने में अच्छा लग रहा है लोग आपके वीडियो को पसंद कर रहे हैं ज्यादा watch time आपका ले रहे हैं तो वहाँ पे YouTube को लगता है कहते है कि आपका वीडियो फोड़ा informative है अच्छा है वहाँ आपके वीडियो को promote करते हैं अब आपके मैंन में आ रहा है कि impression का बहुत बड़ा रोल करता है आपका साथ साथ सब्सक्राइबर को लोग पूरा ही देखे साथ सब्सक्राइबर 15 मिनाट लोग वाच करते हैं तो यह करते नर्स कीप करते हैं चलो थोड़ा फास्ट कर दो तो वहाँ पे आपका वाच आवर जो थोड़ा कम दिखाया था वाच का डिवरेशन जो रहेगा वो कम उनका हो जाता है लेकिन सौट्स 15 सेकेंड का होता है 10 सेकेंड का होता है अब कोई 2 सेकेंड को नहीं देखता है यहाँ पूरा देखना ही पसंद करते हैं तो आपका इमप्रेशन क्लिक आपका सौट्स में जादा होता है यही कारण है कि आपका shorts वीडियो का impression बढ़ाने के लिए helpful होता है साथ-साथ subscriber को gain करने में भी helpful होता है और लग रहा हो कि हमारा information थोड़ा आपके समझ में आया आपके सवाल से related था तो subscribe कीजेगा और हाँ, shorts बना रहे हो, tag डालो, अच्छा suspensable content लिको जिससे जो viewers है, उनको attractive करें, उनके mind में लगे कि नहीं देखना चाहिए आगे क्या होने वाला तो आपका वीडियो पक्ता यार, grow करेगा और viral भी होगा धाने बाद